देश में बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है। अच्छी पढ़ाई के बावजूद लोगों को खाली बैठना पड़ रहा है, जिसके चलते लगातार बेरोजगारी दर बढ़ती जा रही है। जनवरी में एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें कहा गया था कि देश में बेरोजगारी दर ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, लेकिन चुनाव के चलते ये मुद्दा कहीं दब गया। मगर अब जब केंद्र में नई सरकार का गठन हो चुका है तो केंद्र ने भी मान लिया है कि देश में बेरोजगारी बढ़ी है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि ज्यादा पढ़े लिखे लोगों में बेरोजगारी की दर अधिक है।
दो हज़ार चौदह लोकसभा चुनाव में BJP की तरफ से बेरोजगारी कम करने के दावे किए गए थे। चुनाव प्रचार में इस मुद्दे को खूब भुनाया गया। परिणाम ये हुआ कि मोदी सरकार पूर्ण बहुमत से केंद्र की सत्ता तक पहुंचने में कामयाब रही, लेकिन पांच साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद भी बेरोजगारों की संख्या में कमी नहीं बल्कि इजाफा हो गया है। जनवरी में आई रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार सत्रह से अठारह में बेरोजगारी दर सबसे ज्यादा रही और इसने पिछले पैंतालीस साल का रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिया। लेकिन इस रिपोर्ट की चीखें विपक्ष को तो सुनाई दी, लेकिन केंद्र के कानों तक नहीं पहुंची। या यूं कहें कि सरकार ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए इस रिपोर्ट की आवाज सुननी ही नहीं चाहिए। लेकिन अब मोदी सरकार एक बार फिर सत्ता में वापसी कर चुकी है, लिहाजा रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है। सांख्यिकी मंत्रालय के अनुसार देश में साल दो हज़ार सत्रह से अठारह के दौरान बेरोजगारी की दर छह दशमलव एक फीसदी रही और मंत्रालय ने ये भी स्वीकार किया कि जनवरी में बेरोजगारी दर को लेकर जो रिपोर्ट छपी थी वो सही थी। लेकिन इन आंकड़ों से एक दूसरी तस्वीर भी निकलकर सामने आ रही है जो हैरान करती है। वो ये कि लोग अपनी शिक्षा के अनुसार बेरोजगार हैं, यानी अधिक पढ़े लिखे लोगों में बेरोजगारी की दर ज्यादा है। इस बात को हम आपको आंकड़ों के जरिए समझाते हैं। दो हज़ार सत्रह में शहरों में निरक्षर लोगों के बीच बेरोजगारी की दर दो दशमलव एक फीसदी थी। सेकेंडरी या इससे अधिक शिक्षा प्राप्त लोगों में ये दर बढ़कर नौ दशमलव दो फीसदी हो गई। शहर में जीरो दशमलव आठ फीसदी निरक्षर महिलाएं ही बेरोजगार थीं, जबकि सेकेंडरी या इससे ज्यादा पढ़ी लिखी महिलाओं में बेरोजगारी की दर बीस फीसदी थी। श्रम मंत्रालय के मुताबिक रोजगार योग्य शहरी युवाओं में से सात दशमलव आठ फीसदी बेरोजगार हैं, जबकि ग्रामीण का प्रतिशत पाँच दशमलव तीन फीसदी है। अखिल भारतीय आधार पर पुरुषों में बेरोजगारी छह दशमलव दो प्रतिशत थी, जबकि महिलाओं के मामले में ये पाँच दशमलव सात प्रतिशत थी। रोजगार नहीं मिल पाने का ये अंतर शहरी शिक्षित महिलाओं और ग्रामीण अशिक्षित महिलाओं में कहीं ज्यादा था। ये सभी आंकड़े मोदी सरकार पार्ट टू और नए वित्त मंत्री के लिए बड़ी चुनौतियां लेकर आई है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि मोदी सरकार इस चुनौती से कैसे निपटेगी और क्या अगले पांच साल में सरकार अपने रोजगार के वादे को पूरा कर पाएगी जो उसने दो हज़ार चौदह में किया था। DB Live की रिपोर्ट।